नमस्कार हम जनकार देंगे good health syrup की विश्य में good health syrup कौन ले सकता है लेडी ले सकती है या जेंस ले सकता है और इससे कितना दिन तक लेना चाहिए कि आपको कुछ side effect देने को नहीं मिले और सही तरीके से पुरा जनकारी चाहते हैं तो हमारे वीडियो को अंत तक और देखें और सबसे ज़्यादा तो लेडी जी प्रयोग करते हैं सीरफ को जेंस तो कैपसूल का प्रयोग करते हैं लेकिन फिर भी कोई बात नहीं है आप चाहते हैं गुड हेल्थ सीरफ लेना तो आप जेंस भी ले सकते हैं और लेडी भी ले सकते हैं तो मैं बता दे रहा हूँ इसके बढ़ाना चाहते हैं तो आप good health का प्रयोग करके आप अपनी बेट को बढ़ा सकते हैं तो आपको ज्यादा कोई बेट नहीं बढ़ेगा लेकिन फिर भी आपके चेरे को सही कर देगा यानि कि आप देखने में अच्छे दिखाई देने लेंगे आपकी health को थोड़ा बढ़ा देगा यानि कि देखने में आपका faconality अच्छा दिखने लेगा तो आप इसे प्रयोग करेंगे तब आपको क्या लाब मिल सकता है यानि यानि कि आप इसे प्रियोग करने लगेंगे ते आपके सरीर में बहुत ही जल्ली सूट करेंगे, यानि कि पंदरे दिनों में आपको लाब मिलने लगेगा, आप पंदरे दिन में ही इसे प्रियोग करके लाब पास सकते हैं, तो आप इसे सही तरीके से प्रियोग करते हैं, त जोशीध धकन से आपको लेना है दो-दो धकन, शुवः और साम लेना है आपको लगता इसे तीन महीना तब तबी जो है कि आपको फायदा मिल सकता है, और इसे डाइरेक्ट नौच होने, आप तीन महीना तक इसे ले लेते हैं, दो-धकन शुवः साम भोजन करने बात, तो तो आप इसे एक दिन गैप करके एक धकन लें, एक दिन गैप करके एक धकन लें, एक महीने तक तब आप इसे बंद करें कि आपका वेट गिरिन है और मैं बता देना हूँ इसके side fact की बारे में, इसे लेने से आप कोई जादा side fact नहीं होता है है लिगिन आप इसे जारे निम तक नूल हो सके कि आपके जो की चेरे पर थोड़े नाने इकल जाए कुवकि इससे लेंगे जारे निम तक चाल के द्होड अब फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में जाहिन बंदे मात्रम